नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज है Loknayak Jayaprakash Narayan की जयंती। D.El.Ed प्रशिक्षुओं के लिए 100 फीसदी उपस्थिति अनिवार्य। Bihar में शराब और बालू माफियाओं समेत फरार अपराधियों की सूचना देने पर मिलेगा इनाम। Pro Kabaddi League में खेलने के लिए Bihar के इस खिलाड़ी का हुआ चयन। नरेंद्र मोदी स्टेडियम पर हमले की धमकी देने वाला गिरफ्तार। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज है Loknayak Jayaprakash Narayan की जयंती। आज यानी कि 11 अक्टूबर को Loknayak Jayaprakash Narayan की जयंती है। यह एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी और राजनेता थे। बता दें कि उनके जयंती के अवसर पर उन्हें पीएम मोदी, Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार समेत कई लोगों के द्वारा याद किया गया है। पीएम मोदी के द्वारा ट्वीट कर लिखा गया है कि संपूर्ण क्रांति के जनक Loknayak Jayaprakash Narayan को उनकी जयंती पर सत सत नमन। वे जीवन पर्यंत भारतीय लोकतंत्र को सशक्त करने की दिशा में प्रयासरत रहे। उनका निस्वार्थ सेवा भाव देशवासियों को सदैव प्रेरित करता रहेगा। वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा चरखा समिति में Loknayak Jayaprakash Narayan की जयंती के अवसर पर उनके तैलचित्र पर पुष्प अर्पित कर उन्हें नमन किया गया। Bihar में शराब और बालू माफियाओं समेत फरार अपराधियों की सूचना देने पर मिलेगा इनाम। राज्य सरकार के द्वारा अब फरार व कुख्यात अपराधियों, उग्रवादियों के साथ ही वांटेड शराब और बालू माफियाओं की गिरफ्तारी पर लाखों रुपए खर्च करने वाली है। बता दें कि अब उन लोगों को इनाम दिया जाएगा जिनके द्वारा इन अपराधियों की गिरफ्तारी की जाएगी और जिनके द्वारा इन अपराधियों के बारे में जानकारी दी जाएगी। इसके अलावा अगर किसी के द्वारा सांप्रदायिक तनाव एवं विधि व्यवस्था भंग करने का प्रयास करने की सूचना दी जाती है तो उन्हें भी इनाम दिया जाएगा। इसको लेकर पुलिस मुख्यालय के प्रस्ताव पर गृह विभाग के द्वारा नई पुरस्कार नीति से जुड़ा पत्र मंगलवार को जारी कर दिया गया है और अब इसे तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar में पहली बार शराबबंदी 1977 में लागू की गई थी और फिर दूसरी बार सीएम नीतीश के द्वारा वर्ष 2016 में की गई। D.El.Ed प्रशिक्षुओं के लिए 100 फीसदी उपस्थिति अनिवार्य। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के सभी इकसठ सरकारी D.El.Ed कॉलेज प्रशासन यानी कि diploma in elementary education college प्रशासन को आदेश देते हुए यह जानकारी दे दी गई है कि अब राज्य के सभी D.El.Ed प्रशिक्षुओं को कॉलेज में 100 फीसदी उपस्थिति कॉलेज में देनी होगी और उनकी उपस्थिति हर दिन ऑनलाइन दर्ज की जाएगी। फिर इसकी एक कॉपी विभाग को भेजी जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य के D.El.Ed कॉलेजों में छात्रों की उपस्थिति बहुत कम होती है। हालांकि विभाग के आदेश के बाद कॉलेजों में 60 से 70 फीसदी तक उपस्थिति पहुंच गई है, लेकिन अब विभाग के द्वारा इस उपस्थिति को 100 फीसदी करने का लक्ष्य रखा गया है। मालूम हो कि विभाग की ओर से स्पष्ट निर्देश दिया गया है कि 100 फीसदी उपस्थिति पूरी नहीं करने वाले प्रशिक्षुओं पर कार्रवाई की जाएगी। Pro Kabaddi League में खेलने के लिए Bihar के इस खिलाड़ी का हुआ चयन। 2014 से शुरू हुई Pro Kabaddi League में तीन बार चैंपियन बनी पटना पायरेट्स के टीम की ओर से Bihar के समस्तीपुर जिला के रहने वाले संदीप को 9 लाख रुपए में अपने साथ जोड़ लिया गया है। बता दें कि प्रो कबड्डी के इतिहास में संदीप ऐसे पहले खिलाड़ी हैं जिनका चयन Bihar से हुआ है। वे पटना पायरेट्स में लीडर की भूमिका में नजर आने वाले हैं। मालूम हो कि वर्तमान में संदीप मदुरई में चल रहे युवा कबड्डी चैंपियनशिप में खेल रहे हैं। इन्होंने अब तक junior national championship, junior federation cup और लगातार तीन सालों से युवा कबड्डी सीरीज में Bihar का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। वहीं अब इनकी इस उपलब्धि पर Bihar राज्य कबड्डी संघ के अध्यक्ष, Bihar राज्य खेल प्राधिकरण डीजी, कला संस्कृति युवा मंत्री और खेल जगत से संबंध रखने वाले तमाम लोगों के द्वारा उन्हें शुभकामनाएं दी गई है और उनके उज्जवल भविष्य की कामना की गई है। constable भर्ती paper leak मामले में रडार पर आए कई पुलिसकर्मी। 1 अक्टूबर 2023 को आयोजित हुई Bihar पुलिस सिपाही भर्ती परीक्षा में हुई गड़बड़ी को लेकर राज्य सरकार और पुलिस महकमा लगातार एक्शन मोड में है। बता दें कि अब इस मामले को लेकर एक नई जानकारी सामने आई है। दरअसल अब टीम के निर्देश पर दानापुर पुलिस के द्वारा मनेर और दुल्हन बाजार से एसएसबी जवान समेत दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है। मालूम हो कि ये सभी लोग इस मामले में संलिप्त थे। वहीं जिन लोगों की गिरफ्तारी की गई है उनकी पहचान भीटा निवासी अजय उर्फ दीपक और दुल्हन बाजार के रहने वाले रमेश कुमार उर्फ अनुराग के रूप में की गई है। इनके पास से आठ मोबाइल बरामद किए गए हैं, जिसे पुलिस के द्वारा अन्य आरोपियों की पहचान के लिए खंगाला जा रहा है। Bihar में टला इन अफसरों का प्रमोशन। 27 अक्टूबर को Bihar प्रशासनिक सेवा के 60 अफसरों को आईएएस में पदोन्नति मिलने वाली थी, जो कि अब एक माह के लिए टाल दी गई है। बता दें कि इसको लेकर Bihar की राजधानी पटना में एक बैठक होनी थी, जो अब 17 नवंबर को होगी। मालूम हो कि Bihar प्रशासनिक सेवा के जिन 60 अधिकारियों को भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी में प्रमोशन दिए जाने को लेकर पटना में बैठक होनी है, उसमें तीन साल का बैकलॉग है। इस क्रम में दो हज़ार बीस के लिए सत्ताईस, दो हज़ार इक्कीस के लिए चौबीस तथा दो हज़ार बाईस के लिए नौ अधिकारियों को आईएएस में पदोन्नति मिलेगी। इसके अलावा वर्ष 2018-19 में Bihar प्रशासनिक सेवा के 26 अधिकारियों को भारतीय प्रशासनिक सेवा में पदोन्नति मिलनी थी। इनमें कुछ इस वर्ष रिटायर भी हो रहे। UP Bihar के इन तीन शहरों के लिए रेलवे चलाएगा special train. त्योहार में होने वाली भीड़ को देखते हुए रेलवे की ओर से तीन स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाना है, जिसके तहत शून्य चार पाँच एक आठ Chandigarh-Gorakhpur special दो से तीस नवंबर तक प्रत्येक गुरुवार को चंडीगढ़ से चलकर गोरखपुर पहुंचेगी। इसी तरह शून्य चार पाँच एक सात Gorakhpur Chandigarh festival special train तीन नवंबर से एक दिसंबर तक प्रत्येक शुक्रवार को गोरखपुर से चलाकर चंडीगढ़ आएगी। वहीं ट्रेन नंबर शून्य चार पाँच तीन शून्य भटिंडा वाराणसी स्पेशल पाँच से उनतीस नवंबर तक प्रत्येक रविवार व बुधवार को भटिंडा से वाराणसी पहुंचेगी और वापसी में ट्रेन नंबर शून्य चार पाँच दो नौ वाराणसी भटिंडा स्पेशल छह से तीस नवंबर तक प्रत्येक सोमवार व गुरुवार को वाराणसी से चलकर भटिंडा पहुंचेगी। इसके अलावा ट्रेन नंबर शून्य चार छह सात आठ पच्चीस अक्टूबर से उनतीस नवंबर तक प्रत्येक बुधवार को फिरोजपुर से पटना पहुंचेगी और वापसी में ट्रेन संख्या शून्य चार छह सात सात स्पेशल पटना से छब्बीस अक्टूबर से तीस नवंबर तक प्रत्येक गुरुवार को पटना से होते हुए फिरोजपुर पहुंचेगी। मेडिकल कॉलेजों में एमबीबीएस व डेंटल की रिक्त सीटों पर रजिस्ट्रेशन शुरू। Bihar संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद के द्वारा राज्य के सरकारी एवं गैर सरकारी मेडिकल कॉलेजों में तीसरे राउंड के बाद भी खाली पड़े सीटों पर नामांकन लेने के लिए प्रक्रिया की शुरुआत कर दी गई है। बता दें कि सभी कॉलेजों में एमबीबीएस, डेंटल व निजी मेडिकल कॉलेजों में कुल एक सीटें खाली हैं और इनको भरने के लिए स्ट्रे राउंड घोषित किया गया है। मालूम हो कि इसके लिए रजिस्ट्रेशन की शुरुआत आज से हुई है, जो कि 13 अक्टूबर तक चलेगी। इसके बाद रजिस्ट्रेशन फॉर्म में 14 अक्टूबर तक सुधार किया जा सकता है और फिर मेरिट लिस्ट 15 अक्टूबर रात 8 बजे जारी कर दी जाएगी, जिसके बाद रैंक के आधार पर चॉइस फिलिंग 16 से 17 अक्टूबर तक किया जा सकता है और फिर आवंटन रिजल्ट जारी किया जाएगा और नामांकन होगा। बोधगया में होटल के जिस कमरे में ठहरे थे बाबा बागेश्वर, वो बना तीर्थस्थल। Bihar के गया जिले में बागेश्वर धाम के बाबा पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री अपने तीन दिवसीय प्रवास को पूरा करके लौट चुके हैं, लेकिन वे जिस होटल के कमरे में ठहरे थे वहां अभी भी कई लोग बाबा का आशीर्वाद लेने पहुंच रहे हैं। तो वहीं कई भक्त ऐसे भी हैं जो उस कमरे में ठहरना चाहते हैं। बता दें कि बाबा बागेश्वर होटल संबोधि रिट्रीट का कमरा नंबर दो में रुके थे। ऐसे में जब वो वहां से चले गए तो वहां उनका फोटो रखा हुआ है, जिसे देखने के लिए लोग पहुंच रहे हैं। भक्तों का मानना है कि बाबा की दिव्य शक्ति का प्रभाव यहाँ जरूर रहेगा। आज इस कमरे में रखे सामानों का लोग पूजा भाव से देख रहे हैं। लोग उनकी तस्वीर को प्रणाम कर आशीर्वाद ले रहे हैं। मालूम हो कि यह दूसरी बार था जब बाबा बागेश्वर Bihar पहुंचे थे। मिलिया एजुकेशनल ट्रस्ट के करीब 20 स्थानों पर IT की रेड। Bihar के मिलिया एजुकेशनल ट्रस्ट के करीब 20 स्थानों पर पटना, भागलपुर, पूर्णिया और रांची से आई आयकर विभाग की टीम के द्वारा छापेमारी की जा रही है। इसमें मुख्य रूप से मिलिया शैक्षणिक ट्रस्ट के फाउंडर डॉक्टर असद इमाम के आवास, उनके कई परिजनों के अलावा Millia BEd college, MIT Millia convent समेत कई शैक्षणिक स्थान शामिल हैं। बता दें कि फिलहाल आयकर विभाग की टीम के द्वारा दस्तावेजों की जांच की जा रही है। ऐसे में छापेमारी कब तक चलेगी, इसको लेकर कोई जानकारी सामने नहीं आई है। मालूम हो कि लोग आय से अधिक संपत्ति के मामले को लेकर आयकर विभाग के रडार पर थे। राज्य में 9000 के पार पहुंचा Dengue का मामला। प्रदेश में Dengue के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है, जिसको लेकर स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। बता दें कि अब तक प्रदेश में Dengue के मरीजों की संख्या 9235 पर पहुंच गई है। स्वास्थ्य विभाग के द्वारा बीते दिन को लेकर जारी किए गए रिपोर्ट के अनुसार Bihar की राजधानी पटना में एक सौ पंचानवे नए मरीज मिले हैं, तो वहीं इसके अलावा भागलपुर और वैशाली में सोलह सोलह, मुंगेर में बारह, मुजफ्फरपुर में ग्यारह, जबकि वैशाली में Dengue के दस नए मरीज मिले हैं। अक्टूबर महीने के मात्र दस दिनों में ढाई हजार Dengue मरीज मिल चुके हैं। मालूम हो कि Dengue को लेकर पटना में Dengue नियंत्रण कक्ष भी स्थापित किया गया है, जो 24 घंटे मरीजों की सहायता के लिए उपलब्ध है। बता दें कि Dengue कंट्रोल रूम का हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो दो नौ पाँच एक नौ छह चार है, जिसे स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी किया गया है। इस नंबर पर संपर्क कर लोग अस्पतालों में उपलब्ध बेड से लेकर ब्लड बैंकों में प्लेटलेट्स की उपलब्धता के बारे में भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मंत्री जमा खान ने बीजेपी को लेकर की भविष्यवाणी। बीते दिन जदयू प्रदेश कार्यालय में जनसुनवाई कार्यक्रम के बाद संवाददाताओं से बातचीत करते हुए Bihar सरकार में अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जमा खान के द्वारा बीजेपी को लेकर भविष्यवाणी करते हुए जानकर हमला बोला गया।
उन्होंने कहा कि 2024 में देश भाजपा के जुमलों का शिकार नहीं बनने वाली है। उन्होंने कहा कि इस वर्ष पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, वहां भाजपा का सुपड़ा साफ हो जाएगा। इंडिया ने पूरी मजबूती के साथ जन विरोधी भाजपा को सबक सिखाने का निर्णय ले लिया है। जो हश्र भाजपा का कर्नाटक चुनाव में हुआ था, उससे भी बुरा हाल इनका इन पांच राज्यों में होने वाला है। अब भाजपा से जनता की उम्मीदें खत्म हो चुकी हैं। लोकसभा सीट को लेकर chirag पासवान का नया दावा। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई है। इसी कड़ी में अब एलजेपी रामविलास सुप्रीमो chirag पासवान के द्वारा यह दावा किया गया है कि हाजीपुर और जमुई दोनों लोकसभा सीटों पर भी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास चुनाव लड़ेगी। हम प्रयासरत हैं कि अगर हाजीपुर सीट पर मेरी मां लड़ती है तो राह आसान होगी, फिर मैं जमुई से ही कंटिन्यू करना चाहूंगा। वहीं अगर मेरी मां चुनाव लड़ने के लिए तैयार नहीं होती है तो ऐसे में पार्टी संसदीय बोर्ड अंतिम फैसला लेगा, जो मुझे स्वीकार होगा। स्थिति कोई भी हो, जमुई से जो मेरा रिश्ता पिछले नौ सालों में रहा है वह रिश्ता वैसे ही बरकरार रहेगा। सम्राट चौधरी का मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा एक बार फिर से Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जोरदार हमला बोला गया है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार 18 साल से मुख्यमंत्री है, लेकिन अब जनता संकल्प ले चुकी है कि आपको उखाड़ फेंकना है। ऐसे में आप किसी से भी जाकर मिल जाइए, फिर भी कुछ नहीं होगा। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार मेरे पिताजी को क्या सम्मान देंगे। नीतीश कुमार मेरे पिताजी से बीस साल छोटे हैं। जब वे हाफ पैंट पहने होंगे तब मेरे पिता देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनों युद्ध लड़कर मेरे पिता राजनीति में आए। नीतीश कुमार की कोई हैसियत है क्या? जनता ने ही नीतीश कुमार दिया, अब वही उखाड़ फेंकेंगे। नरेंद्र मोदी स्टेडियम पर हमले की धमकी देने वाला गिरफ्तार। अहमदाबाद अपराध शाखा के द्वारा शहर के नरेंद्र मोदी स्टेडियम पर हमले की धमकी देने वाला ईमेल भेजने के आरोप में एक व्यक्ति को गुजरात के राजकोट से गिरफ्तार कर लिया गया है। मेरी जानकारी के अनुसार इसकी कोई आपराधिक पृष्ठभूमि नहीं है। ऐसे में पुलिस यह जानने की कोशिश कर रही है कि इसके पीछे किसी और का हाथ तो नहीं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि चौदह अक्टूबर को भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाला मुकाबला नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ही खेला जाने वाला है। ऐसे में अब इस मैच में अतिरिक्त सुरक्षा की व्यवस्था कर दी गई है। वहीं इसके अलावा विश्व कप 2023 का फाइनल मुकाबला भी नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ही आयोजित होने वाला है। आज से इवनिंग न्यूज में हम अपने दर्शकों के लिए एक खास सेगमेंट ला रहे हैं, जिसमें हम न्यूज बुलेटिन के अंत में अपने दर्शकों से पांच सवाल पूछेंगे। यह सवाल इसी न्यूज से जुड़ा होगा। ऐसे में आपको इन सभी न्यूज को ध्यान से सुनना है और उसका सही सही जवाब देना है। सबसे ज्यादा सही जवाब देने वाले यूजर का नाम हम वीडियो के लास्ट में लेंगे। हमारा पहला सवाल है, Bihar में पहली बार शराबबंदी कब लागू हुआ था? Option A 1977, option B 1960, option C 1980, option D उन्नीस सौ इक्यासी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 1977। अगला सवाल, D.El.Ed का फुल फॉर्म क्या है? Option A bachelor of education, option B diploma in elementary education, option C central teacher eligibility test, option D state teacher eligibility test.
इसका सही उत्तर है option B diploma in elementary education. अगला सवाल, Pro Kabaddi League में पटना पायरेट्स कितनी बार चैंपियन बना है? ऑप्शन ए पाँच, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी दो। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी तीन। अगला सवाल, बाबा बागेश्वर अब तक Bihar में कितनी बार आ चुके हैं? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी एक, ऑप्शन सी दो, ऑप्शन डी चार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी दो। अगला सवाल, विश्व कप 2023 का फाइनल मुकाबला किस स्टेडियम में खेला जाने वाला है? Option A Arun Jaitley stadium, option B Narendra Modi stadium, option C Rajiv Gandhi international cricket stadium, option D Barabati stadium. इसका सही उत्तर है option B Narendra Modi stadium. बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, उमेश ऋषिदेव, नुन्नू गोलू कुमार, कुनर सनवा, सदुल्लाह पलवी, प्रदीप कुमार, राजकिशोर महतो, अभिराज, अनवर करीम खान, मोहम्मद फहीम, महेश कुमार, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद सकीर हुसैन, राजेश कुमार, विजेंद्र सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके मन में Loknayak Jayaprakash Narayan की छवि कैसे नेता के रूप में है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।